हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस channel पर। दोस्तों, हम लोग स्टडी कर रहे थे happiness चैप्टर की। Happiness जो कि फेवरेट essay है Oliver Goldsmith का, तो इसको हम लोगों ने पांच पार्ट में अभी तक स्टडी किया है और ये छठा पार्ट होगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। एंड we shall, यहाँ से हम लोग को स्टार्ट करना है। इसके पहले मैंने आपको बताया था कि जब व्यक्ति अपने पास्ट की घटनाओं के बारे में सोचता है, यानी कि जब वो पास्ट में जाता है तो पास्ट में उसको कुछ घटनाएं तो ऐसी मिलती हैं जो उसे सुखद अनुभव कराती हैं, उसे प्रसन्नता देती हैं, लेकिन उसके साथ ही कुछ ऐसी घटनाएं उसको मिलती हैं व्यक्ति को जब वो पास्ट में जाता है जो उसे निराश कर देती हैं, मतलब दुखदपूर्ण घटनाओं का सामना भी उसको पास्ट में करना पड़ता है। अगर भाई आपके साथ पास्ट में कुछ अच्छा हुआ तो बुरा भी हुआ हुआ होगा। तो जब आप पास्ट में जाएंगे तो अच्छी चीज़ें मिलेंगी, लेकिन साथ में बुरी चीज़ें भी मिलेंगी। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि जब हम फ्यूचर में जाते हैं तो क्या होता है। ओके, फ्यूचर को लेकर के लोगों की क्या संभावनाएं रहती हैं। And we shall find our expectation of the future. Expectation means होता है आशा, एंड और we shall find हम पाएंगे, our expectation अपनी आशा, ऑफ the future भविष्य की, टू बी ए गिफ्ट एक उपहार के रूप में, मोर डिस्ट्रेसफुल जो अधिक निराशाजनक होती है, इवन then the former यहाँ तक कि पहले से भी ज़्यादा। ओके, कह रहा है कि जब हम भविष्य के बारे में सोचेंगे, भविष्य में आशा रखेंगे, तो हमें ऐसा गिफ्ट मिलेगा, ऐसा उपहार मिलेगा जो कभी-कभी तो पहले से भी ज़्यादा अधिक डिस्ट्रेसफुल होता है, निराशाजनक होता है। दोस्तों होता क्या है कि हम अपने भविष्य को लेकर के बहुत सारी संभावनाएं अपने दिमाग में बैठा लेते हैं, सोचते हैं भविष्य में ऐसा होगा वैसा होगा, लेकिन होता क्या है कभी-कभी हमारे साथ भविष्य में कुछ ऐसी घटनाएं घट जाती हैं जो पहले से अधिक निराशाजनक होती हैं। तो वही कह रहा है and we shall find our expectation, और हम अपनी आशाओं को पाएंगे, ऑफ the future, future की, यानी अपनी भविष्य की आशाओं को पाएंगे, टू बी ए गिफ्ट, एक गिफ्ट के रूप में, एक उपहार के रूप में, यानी हम हमें अपने भविष्य में एक उपहार मिलेगा। वो कौन सा उपहार मिलेगा? एक गिफ्ट के रूप में। मोर डिस्ट्रेसफुल और बहुत ही निराशाजनक होगा। डिस्ट्रेसफुल मीन्स दुखदपूर्ण या निराशाजनक, बहुत ही निराशाजनक होगा, इवन then the former, पहले की भी अपेक्षा। जब हम उस गिफ्ट को पाएंगे तो हमें ऐसा लगेगा कि इससे पहली स्थिति जो हमारी थी वो अच्छी थी, लेकिन अब नहीं अच्छी है। तो यानी कि ना तो पास्ट में जाना सही है ना तो फ्यूचर में, क्योंकि दुख दोनों तरफ मिलेगा, इसलिए वर्तमान में जियो। अब आगे कह रहा है to fear an approaching evil is certainly a most disagreeable sensation. To fear डरना, किससे डरना, एन अप्रोचिंग इविल एक आने वाली बुराई से। अप्रोचिंग का मतलब आने वाली, इविल का मतलब बुराई। इविल मीन्स यहाँ पर ऐसी बुराई जो आपको हानि पहुंचा दे, कोई ऐसी घटना जो आपको हानि पहुंचाए उसे कहते हैं इविल। ओके, तो उससे डरना is certainly a most disagreeable sensation, वास्तव में एक असहनीय अनुभूति होती है। जब हमारे साथ फ्यूचर में कोई दुखद घटना होने वाली होती है तो उससे जो डर हमें लगता है वो बड़ी ही असहनीय अनुभूति होती है, मीन्स अरुचिकर होता है, हमें अच्छा नहीं लगता। जब हमें पता चलता है कि भविष्य में हमारे साथ कुछ गलत होने वाला है तो क्या आपको अच्छा अनुभव होगा? नहीं, असहनीय अनुभूति आपको प्राप्त होगी। वही कह रहा है टू फियर डरना, एन अप्रोचिंग इविल एक आती हुई बुराई से, is certainly a most disagreeable sensation, वास्तव में निश्चित रूप से एक डिसएग्रीबल सेंसेशन है। डिसएग्रीबल माने असहनीय या अरुचिकर, और सेंसेशन का मतलब आत्म, अ, आप कह सकते हैं अनुभूति, सेंसेशन माने अनुभूति या फिर भावना कह सकते हैं। तो किसी आती हुई बुराई से डरना एक असहनीय अनुभूति होती है। एंड और in expecting and approaching good, लेकिन जब हम किसी अच्छी चीज़ की आशा करते हैं, यानी भविष्य में जब हमारे साथ कुछ अच्छा होने वाला होता है तो क्या होता है, बी एक्सपीरियंस, हम अनुभव करते हैं, इनक्वाइट्यूड्स बेचैनियों की, ऑफ वांटिंग एक्चुअल पोजीशन, उनको प्राप्त करने की। यानी कि जब हमारे साथ भविष्य में कुछ अच्छा होने वाला होता है, कुछ अच्छी चीज़ें आती हैं हमारी ओर, तो हम इनक्वाइट्यूड्स का एक्सपीरियंस करते हैं। एक्सपीरियंस मतलब अनुभव करते हैं, इनक्वाइट्यूड्स का मतलब बेचैनी का, हमें बेचैनी महसूस होने लगती है। ऑफ वांटिंग, वांटिंग का मतलब उनको प्राप्त करने की, एक्चुअल पोजीशन जो वास्तविक संपत्ति है। जब हमारे सामने कोई वास्तविक संपत्ति आ रही होती है या अच्छी चीज़ आ रही होती है तो उनको प्राप्त करने की हमारे अंदर बेचैनी आ जाती है कि कितना जल्दी वो हमें मिल जाए। इस प्रकार हम फिर भी प्रसन्न नहीं रह पाते हैं। मतलब जब दुखद घटना आती है तो, तो हम दुखी होते ही हैं, लेकिन जब कोई सुखद घटना हमारे सामने होने वाली होती है तब भी हम दुखी रहते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर बेचैनी आ जाती है कि हम उनको कितना जल्दी प्राप्त करें। इस प्रकार तब भी हम दुख, दुखी हो जाते हैं।
दज इस प्रकार which ever way we look, हम चाहे जिधर भी देखें, कह रहा है which ever वे चाहे जिस रास्ते पर, बी बुक बी लुक हम देखें, इसका मतलब चाहे पास्ट में जाए चाहे फ्यूचर में जाए, चाहे अच्छी चीज़ आए चाहे बुरी चीज़ आए, द प्रॉस्पेक्ट इज़ डिसएग्रीबल, जो संभावना है वो हमेशा असहनीय ही होती है, अरुचिकर ही होती है। प्रॉस्पेक्ट का मतलब संभावना, मतलब चाहे हम पास्ट में जाएं चाहे फ्यूचर में, जो संभावना है वो हमेशा कैसी रहेगी, निराशाजनक ही रहेगी, डिसएग्रीबल रहेगी। इसलिए कहते हैं कि हमेशा प्रेजेंट में रहो और प्रेजेंट का आनंद लो। Behind we have left pleasures, behind पीछे, वी हैव लेफ्ट प्लीजर्स, हमने आनंद को छोड़ दिया है, जितने भी आनंद की चीज़ें थी उनको मैंने पीछे छोड़ दिया है। हमने कह रहा कि हम लोगों ने आनंद को पीछे छोड़ दिया है। We shall never more enjoy, और अब हम अधिक एंजॉय नहीं करेंगे। एंड देयरफॉर रिग्रेट, और इसलिए हम पश्चाताप भी नहीं करेंगे। And before we see pleasures, और जब हम लोग खुशी की तलाश करते हैं, बी सी मतलब हम देखते हैं। पहले तो कह रहा है कि मान लो कि अगर हमने प्लीजर को पीछे छोड़ दिया, behind we have left pleasure, हमने अगर प्लीजर को छोड़ दिया, आनंद की तरफ भागना छोड़ दिया, we shall never more enjoy, तो हम इंजॉय तो नहीं कर पाएंगे। एंड देयरफॉर रिग्रेट, लेकिन हम पश्चाताप भी नहीं करेंगे। इसका मतलब यह हो दोस्तों, जैसे हम पास्ट में जब हमारे साथ कोई सुखद घटना होती है, कोई, अ, इंजॉयमेंट हमको मिल गई, तो हम जब प्रेजेंट में रहते हैं तो पास्ट के बारे में सोच सोच कर दुखी होते हैं, पश्चाताप करते हैं कि, कि भविष्य कि अभी तो हम बहुत ही निराशाजनक स्थिति में हैं, पहले मैं ऐसा था, सुखी था, प्रसन्न रहता था। तो वही कह रहा है अगर हमने behind we have left pleasures, अगर हमने खुशी को, आनंद को पीछे छोड़ दिया, मतलब उसके बारे में सोचना बंद कर दिया, we shall never more enjoy, तो हम अधिक इंजॉय तो नहीं कर पाएंगे, एंड देयरफॉर रिग्रेट, और, और लेकिन हम पश्चाताप भी नहीं करेंगे, पछतावा भी नहीं होगा, मतलब हम प्रसन्न तो नहीं रह पाएंगे लेकिन दुखी भी नहीं रहेंगे। And before we see pleasures, और जब हम प्लीजर्स को देखते हैं यानी उसको खोजते हैं, which we languish to possess, और जिसको हम पाने की कोशिश करते हैं। लैंग्वेज का मतलब होता है झुक जाना, किसी पर मुरझा जाना। तो किस पर मुरझा जाना? संपत्ति पर।
ओके, जो हमें आनंद प्रदान करती है। बी सी प्लीजर्स, हम खुशी खोजते हैं यानी ढूंढते हैं, which we languish to possess, जिसे हम प्राप्त करना चाहते हैं, एंड आर कॉन्सिक्वेंटली अनइजी, और हम बेचैन हो जाते हैं, टिल वी पजेस देम, जब तक कि हम उन्हें प्राप्त न कर लें। जब हम किसी, अ, संपत्ति की ओर या हम कहें किसी ऐसी चीज़ की ओर जो हमें प्रसन्नता दे, जब हम उनको खोजते हैं तो हम अनइजी हो जाते हैं, बेचैनी महसूस करने लगते हैं। और कब तक बेचैनी महसूस कर, कर, करते रहते हैं? जब तक कि वी पजेस दम, हम उनको प्राप्त ना कर लें, अधिकृत ना कर लें, जब तक कि वो सारी चीज़ें हमारे पास ना आ जाएं। Okay, was there any method of seizing the present, क्या कोई ऐसा मेथड है जिसके द्वारा हम प्रेजेंट को सीज कर लें, रोक लें? क्योंकि वास्तविक मजा कहाँ है? प्रेजेंट में है। इसीलिए लेखक कह रहा है was there any method of seizing the, the present, क्या कोई ऐसा मेथड है जिसके द्वारा हम सीज कर लें प्रेजेंट को, प्रेजेंट को रोक लें? अनएम्बिटर्ड बाय सच रिफ्लेक्शन। देखिए एम्बिटर्ड का मतलब होता है कड़वा बनाना, किसी चीज़ को तीखा बनाना, और अनएम्बिटर्ड का मतलब सरल बनाना। अगर ऐसा कोई मेथड होता प्रेजेंट को रोकने का, अनएम्बिटर्ड बाय सच रिफ्लेक्शन, तो हम अपने रिफ्लेक्शन मीन्स होता है पहले का, यानी कि प्रतिक्रिया, यानी कि जो पहले का आनंद है उसको हम लोग क्या करते, सरल बना देते। हमने बताया एम्बिटर्ड का मतलब कठिन और अनएम्बिटर्ड का मतलब सरल। तो हम अपने पहले वाली स्थिति को प्राप्त कर लेते। वास्तव में अब देखिए यहाँ पर समझने वाली बात है, कह रहा कि अगर प्रेजेंट को रोकने वाला कोई मेथड होता कि हम प्रेजेंट को रोक लेते तो हम पहले वाली स्थिति प्राप्त कर ले-, कर लेते, यानी रिफ्लेक्शन वाली। तो वास्तव में पहले वाली स्थिति तो नहीं प्राप्त कर पाते, पहले वाली स्थिति कहाँ प्राप्त कर पाएंगे, लेकिन पहले की जैसी स्थिति तो प्राप्त कर लेंगे। आनंद तो उनको आएगा क्योंकि वो प्रेजेंट को अपने रोके रहेंगे और प्रेजेंट में ही आनंद आता है। ओके, तो वही कह रहा है then would our state be tolerably easy, तो फिर हमारी जो अवस्था है, दशा है, स्टेट है, स्टेट माने दशा या अवस्था, बी टॉलरेबली इजी बहुत आसान हो जाती, हमारी कंडीशन अच्छी हो जाती। अगर हमारे पास प्रेजेंट को रोकने का कोई मेथड होता तो हमारी जो अवस्था है, दशा है, वो एकदम आसान हो जाती, हमारा जीवन आसान हो जाता।
दस, सॉरी दिस, दिस, अब देखिए इंडीड दो कॉमा के बीच में है तो उसको पहले पढ़ लीजिए। इंडीड वास्तव में, इंडीड वास्तव में, दिस इज द इंड्योर, ये प्रयास होता है। इंड्योर का मतलब प्रयास, वास्तव में प्रयास होता है क्या? खुशी को प्राप्त करना। खुशी को प्राप्त करना प्रयास होता है किसका? ऑफ ऑल मैनकाइंड, सभी आदमियों का। मैनकाइंड मतलब व्यक्ति या आदमी, सभी मानव जाति का, जितने भी मनुष्य हैं उन सबकी, उन सभी का क्या प्रयास होता है? खुशी को प्राप्त करना। इंडीड वास्तव में, दिस इज द इंड्योर, यह प्रयास होता है, यह प्रयत्न होता है ऑफ ऑल मैनकाइंड, सभी आदमियों का ये उद्देश्य होता है खुशी को प्राप्त करना। Okay, who untutored by philosophy, untutored का मतलब इनएक्सपीरियंस्ड, अशिक्षित, जो दा-, दर्शन से अशिक्षित है, मतलब फिलॉसफी से अशिक्षित है, यानी उनको दर्शन नहीं आता, ज्ञान नहीं है। कह रहा है कि ये खुशी जो है इसको प्राप्त करने का सभी का प्रयत्न होता है, भले ही वे अनट्यूटर्ड हैं फिलॉसफी से, यानी दर्शन से उन, उनका कोई मतलब नहीं है, वे अज्ञानी हैं। परस्यू, लेकिन वो पीछा करते हैं, as much as they can, उतना जितना कि वे कर सकते हैं, a life of amusement and dissipation, और खुशी और प्रसन्नता के जीवन का, एंड डिसिपेशन और अपव्ययिता का। किसका वो पीछा करते हैं? लाइफ ऑफ अम्यूजमेंट, खुशी के जीवन का, यानी प्रसन्नता का। कहता है कि भले ही कोई व्यक्ति है वो पढ़ा लिखा नहीं है, दर्शन से रहित है, मतलब दर्शन उसे नहीं आता है। दर्शन यानी जो हमारी संस्कृति है, सभ्यता है, उसके बारे में उसको कुछ नहीं पता है, लेकिन फिर भी वो जो लाइफ का अम्यूजमेंट है, सुख है, प्रसन्नता है, उसकी ओर तब तक पीछा करता रहता है जब तक कि वो कर सकता है। कह रहा है pursue as much as they can, okay, every rank in life, जीवन का प्रत्येक स्तर, and every size of understanding, और प्रत्येक साइज ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी सभी लेवल के समझदार व्यक्ति। यहाँ कहने का मतलब यह है एवरी साइज ऑफ अंडरस्टैंडिंग मतलब जीवन के सभी स्तर के सम-, समझदार व्यक्ति, चाहे वो थोड़ा सा समझदार हो, चाहे बहुत हो, चाहे मिडिल क्लास का हो।
और फिर कह रहा है एवरी रैंक इन लाइफ, जीवन के प्रत्येक स्तर के लोग, यहाँ पर वास्तव में लोग को इंडिकेट कर रहा है कि वो चाहे निम्न कोट के हों, मतलब चाहे गरीब हो, चाहे मिडिल क्लास हो, चाहे अपर क्लास के हो। कह रहा है एवरी रैंक इन लाइफ, जीवन के प्रत्येक स्तर यानी प्रत्येक मनुष्य। और यहाँ कह रहा है एवरी साइज ऑफ अंडरस्टैंडिंग, मतलब वो चाहे बुद्धिमान हो, चाहे मूर्ख हो, चाहे एकदम मिडिल क्लास का हो, दोनों जगह आदमियों की बात की जा रही है। वहाँ पर धन दौलत के बारे में बात की जा रही है, एवरी रैंक इन लाइफ, और यहाँ पर समझदारी की बात की जा रही। कह रहा है कोई भी व्यक्ति हो, सीम टू फॉलो, वो फॉलो करते हैं दिस, इसका, अलोन अकेले, किसका, प्रसन्नता का, और नॉट परसुइंग, और अगर उसका पीछा नहीं करते हैं, डेविएट्स फ्रॉम Happiness, तो वो खुशी से अलग हो जाते हैं, मतलब खुशी उनको नहीं मिलती। कह रहा है एवरी रैंक इन लाइफ, जीवन के प्रत्येक स्तर के लोग, and every size of understanding, और प्रत्येक स्तर के समझदार लोग, seem to follow this alone, इस अकेली चीज़ का पीछा करते हैं, फॉलो करते हैं, और नॉट परस्यूइंग इट, और जो इसका पीछा नहीं करते हैं, डेविएट्स फ्रॉम Happiness, वो प्रसन्नता से अलग हो जाते हैं। ओके, आगे देखिए, the man of pleasure pursues dissipation by profession. Profession का मतलब व्यवसाय, डिसिपेशन का मतलब अपव्ययिता यानी बहुत अधिक पैसे खर्च करना, परस्यू का मतलब पीछा करना। द मैन ऑफ प्लीजर यानी खुशी के धनी व्यक्ति, यानी जो खुशी को प्राप्त करना चाहते हैं ऐसे व्यक्ति कह रहा है। द मैन ऑफ प्लीजर्स, खुशी के धनी व्यक्ति, परस्यू पीछा करते हैं डिसिपेशन, इस अपव्ययिता की, बाय प्रोफेशन व्यवसाय के द्वारा। अपव्ययिता यहाँ पर किसको दर्शाया गया है, प्रसन्नता के लिए आया है। क्योंकि जब आप प्रसन्नता के पीछे जाते हैं तो क्या होता है, आप बहुत सारी चीज़ों को अपव्यय कर देते हैं, बहुत सारा पैसा लगाते हैं। क्यों? अगर आप अच्छी अच्छी गाड़ी लाते हैं, अच्छे अच्छे बंगला बनवाते हैं, तो क्यों बनवाते हैं? प्रसन्नता को प्राप्त करने के लिए, खुशी को प्राप्त करने के लिए। तो वही कह रहा है, ये एक प्रकार से क्या है, अपव्ययिता है। प्रसन्नता को प्राप्त करना अपव्ययिता है। द मैन ऑफ प्लीजर, खुशी के धनी व्यक्ति, परस्यू पीछा करते हैं डिसिपेशन, अपव्ययिता का, यानी कि इस प्रसन्नता का, बाय प्रोफेशन व्यवसाय के माध्यम से, यानी वो व्यवसाय करते हैं, बिजनेस करते हैं, तो क्यों? प्रसन्नता को पाने के लिए।
द मैन ऑफ बिजनेस, और जो बड़े व्यापारी होते हैं, बड़े-बड़े व्यापार होते हैं, परस्यूज इट नॉट लेस, वो भी इसका पीछा कम नहीं करते हैं, यानी वो भी बहुत पीछा करते हैं। एज एवरी वॉलेंट्री लेबर, क्योंकि प्रत्येक ऐच्छिक श्रम ही अंडरगोज, जो वो लोग करते हैं, is only dissipation in disguise, वो केवल इसी लक्ष्य के पीछे होता है। डिस्गाइज का मतलब के रूप में, के भेष में, यानी इस प्रसन्नता के रूप में ही होता है उनका बिजनेस। कह रहा प्रत्येक बिजनेसमैन जो इस लक्ष्य का पीछा करते हैं उनका भी कहीं ना कहीं मतलब क्या होता है, इस डिसिपेशन को प्राप्त करना, यानी इस अपव्ययिता यानी खुशी को प्राप्त करना। Okay, the man of business यानी प्रत्येक व्यापारी, परस्यूज पीछा करता है, इट इसका नॉट लेस कम नहीं, मतलब कम पीछा नहीं करता है, अधिक पीछा करता है। एज क्योंकि एवरी वॉलेंट्री लेबर प्रत्येक ऐच्छिक श्रम, श्रम का मतलब परिश्रम, काम, यहाँ वो शर्माने वाला श्रम नहीं है, लेबर का मतलब क्या होता है, श्रम। एज क्योंकि एवरी वॉलेंट्री लेबर, क्योंकि प्रत्येक ऐच्छिक श्रम यानी प्रत्येक इच्छा से किया गया काम, इच्छा से जो काम किया जाए उसे बोलते हैं वॉलेंट्री लेबर। ओके, ऐच्छिक श्रम। एज चूंकि एवरी वॉलेंट्री लेबर प्रत्येक ऐच्छिक श्रम ही अंडरगोज जो वो करता है, कौन, व्यापारी, इज होता है ओनली डिसिपेशन केवल अपव्यय, इन डिस्गाइज के रूप में, केवल अपव्यय के रूप में होता है। जो भी वो कार्य करता है केवल अपव्यय ही तो है। मान लीजिए कोई बहुत बड़ा व्यापारी है, वो काम करता है, विभिन्न फैक्ट्रियां लगवाता है, किस लिए? कहीं ना कहीं उसको प्रसन्नता तो चाहिए। ओके, तो इसीलिए करता है, लेकिन ये क्या होता है, सब अपव्यय है एक प्रकार का। द फिलोसफर हिमसेल्फ, दार्शनिक लोग स्वयं, even while he reasons upon the subject, हालांकि वे लोग इस पर तर्क करते हैं इस विषय पर, लेकिन वो स्वयं डज इट अननोइंगली, बिना सोचे समझे इसको कर देते हैं। यानी कि क्या कर देते हैं, प्रसन्नता के पीछे भागते हैं। अब देखिए यहाँ दो कॉमा के बीच में है, उसको पहले पढ़ लीजिए। Even while he reasons upon the subject, हालांकि वे इस सब्जेक्ट पर यानी प्रसन्नता के सब्जेक्ट पर, वे इस प्रसन्नता के सब्जेक्ट पर थोड़ा सा बहस करते हैं, लेकिन फिर भी the philosopher himself does it unknowingly, लेकिन दार्शनिक फिर भी इसको कर देते हैं बिना सोचे समझे, बिना जाने हुए। अननोइंगली का मतलब बिना जाने हुए।
मतलब प्रसन्नता को प्राप्त करने की कोशिश वो भी करते हैं। हालांकि वे लोग कभी-कभी प्रसन्नता पर बहस करते हैं, ये बात अलग है, लेकिन वो भी उसका पीछा करते हैं। With a view of dissipating the thoughts, किस लिए? विद ए व्यू ऑफ के दृष्टिकोण से, डिसिपेटिंग अपव्यय करने के, the thoughts of what you was, इस सोच के साथ, व्हाट यू वॉज कि तुम क्या हो, व्हाट ही मस्ट बी और तुम्हें क्या होना चाहिए, तुम क्या हो और तुम्हें क्या होना चाहिए, इस थॉट को सोचते हुए, इस थॉट को यानी इस विचार को ध्यान में रखते हुए वे लोग इस काम को कर देते हैं। ओके दोस्तों, तो ये lesson आज यहीं पर समाप्त किया। थोड़ा सा मैंने तेज़ी से पढ़ाया क्योंकि मेरी तबीयत अभी भी बहुत मतलब ज़्यादा सही नहीं है, हालांकि मैं पढ़ा सकता हूँ, तो मैंने इसलिए ज़्यादा बहुत समझाए, समझाने का प्रयास तो नहीं किया क्योंकि काफ़ी लंबा हो जाता वीडियो तो समय लगता। तो समाप्त हो गया, आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।